नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का MY CHANNEL MY KNOWLEDGE में और मेरा नाम है Pintu bhardwaj. तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए अगर आप एक पीएफ के मेंबर है। एक्चुअल में ये जो वीडियो है वो एक गुड न्यूज़ वीडियो है आप सभी के लिए अगर आपके पास एक पीएफ का अकाउंट है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक अपने आधार कार्ड को लिंक नहीं किया है और आप अपने आधार कार्ड को लिंक करना चाहते हैं तो EPFO ने आपको एक बहुत ही अच्छी फैसिलिटी दे दी है। यानी कि अगर आपके पास यूनिफाइड मेंबर पोर्टल का यूएन और पासवर्ड है तो अब आपको आपके एम्प्लॉयर की जरूरत नहीं पड़ेगी, यानी कि आपके आधार कार्ड को लिंक करने के लिए आपको अपने एम्प्लॉयर की अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप सिंपली यूनिफाइड मेंबर पोर्टल में लॉगिन करेंगे और केवाईसी वाले सेक्शन में जाके आप अपने आधार कार्ड नंबर को ऐड कर देंगे और डायरेक्टली वो वेरीफाई हो जाएगा, यानी कि वो आपके एम्प्लॉयर के पास अप्रूवल के लिए नहीं जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके अंदर एक कंडीशन भी है कि आपके आधार कार्ड में जो डिटेल है वो आपके यूएन के डिटेल के साथ मैच करना चाहिए। अगर वो मैच नहीं करता है तो वो वहां पे वेरीफाई नहीं होगा। चलिए दोस्तों, तो अब मैं आपको बता देता हूं कि EPFO ने ये अच्छी अपडेट सभी पीएफ मेंबर को क्यों दी है। तो दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि 1 जून से आपका एम्प्लॉयर ईसीआर सिर्फ उसी पीएफ मेंबर के फाइल कर सकता है जिस पीएफ मेंबर का जो आधार कार्ड है वो यूएन के साथ लिंक है। तो दोस्तों EPFO ने ये फैसिलिटी सभी पीएफ मेंबर को दे दी है कि अब आप जल्दी से अपना आधार कार्ड अपने यूएन के साथ लिंक कर ले और आपको अब आपके एम्प्लॉयर की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं आपको लाइव करके दिखा देता हूं ताकि आपको इस चीज़ की कंफर्मेशन हो जाए। तो चलिए हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं। हेलो दोस्तों, तो ये देखिए मैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूं और अगर आप मेरी लैपटॉप की स्क्रीन पे देखेंगे तो मैंने यहाँ पे already unified member portal open किया हुआ है और इसमें मैंने एक यूएन नंबर के जरिए ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है। लॉगिन करने के बाद मैं यहाँ पे ऐड केवाईसी वाले सेक्शन में आया हुआ हूँ। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड ऐड करके दिखा देता हूँ। आधार कार्ड ऐड करने के लिए जहां पे आपको यहाँ पे click on KYC document to add का आपको ऑप्शन मिलता है, वहां पे आपको एक आधार का ऑप्शन भी मिल जाता है और आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपसे यहाँ पे आधार डिटेल मांगी जाती है। आधार डिटेल में यहाँ पे आपका नाम ऑटोमेटिकली पिक कर लेगा। आपने सिंपली यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद ठीक नीचे आपको राइट हैंड साइड पे यहाँ पे सेव का एक बटन नजर आएगा, आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, अब मेरा आधार कार्ड यहाँ पे ऐड हो चुका है और यहाँ पे मुझे एक मैसेज भी आ चुका है कि your Aadhaar has been seeded successfully. तो दोस्तों इससे पहले जब हम अपने आधार कार्ड को ऐड करते थे तो वो यहाँ पे केवाईसी पेंडिंग फॉर अप्रूवल वाले सेक्शन में ऐड हो जाता था, लेकिन अब ये डायरेक्टली करंट एक्टिव केवाईसी में यहाँ पे ऐड हो जाता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पहले रो में ही आपको यहाँ पे आधार कार्ड नजर आ जाएगा। इस आधार कार्ड में अगर आप देखेंगे स्टेटस में यहाँ पे आपको वेरीफाइड नजर आ रहा है, लेकिन जहाँ पे यहाँ पे सिग्नेचर टाइप में लिखा होता था डीएससी यानी कि डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट के द्वारा यहाँ पे वेरीफाई किया गया है, वहां पे लिखा हुआ है नोट रिक्वायर्ड, यानी कि आपके एम्प्लॉयर के डिजिटल सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट नहीं है और आपका जो स्टेटस है वो यहाँ पे वेरीफाई शो कर रहा है।
तो दोस्तों ये एक लाइव प्रोसेस था जिसको मैंने आपको करके दिखाया, जिससे आपको कंफर्मेशन मिल गई होगी कि आप अपने एम्प्लॉयर के बिना ही आप अपने आधार कार्ड को यूएन के साथ लिंक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें दो कंडीशन है। पहला ये कि आपके पास यूनिफाइड मेंबर पोर्टल का पासवर्ड होना चाहिए और दूसरा ये कि आपके आधार कार्ड पे जो आपकी डिटेल है, यानी कि आपका नाम, आपका फादर नेम, आपका जेंडर और डेट ऑफ बर्थ, वो आपके यूनिफाइड मेंबर पोर्टल में जो डिटेल फीड है उसके साथ मैच करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।